Hello everyone, I have a challenge for you. क्या आप white rice को pink rice में convert कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं अगर आपको भी थोड़ी सी chemistry की knowledge है. क्या है वो knowledge? जानते हैं. White rice याने की चावल को सबसे पहले चूना के अंदर, क्विक लाइम के अंदर हम mix करके धूप में सुखाते हैं कि हम differentiate ना कर सकें कि ये normal चावल है या चूना में mixed चावल है. उन चावलों को अच्छी तरीके से सुखाने के बाद, हम हमारी मुठी में अगर लेकर बंद करते हैं और फिर open करते हैं, तो उनका color white से pink हो चुका होता है. इसके पीछे की वज़े, क्योंकि इस मूठी में already phenophylline indicator लगाया हुआ था. जी हाँ, इन सब के पीछे है phenophylline indicator. phenophylline indicator जो कि normally colorless होता है और basic nature के अंदर ये colorless से pink color का हो जाता है. चावलों को जब हमने क्लाइम में mix किया, यानि कि वो basic nature के हो चुके हैं, और अग phenophylline उनके साथ react करके colorless से pink color शो करेगा. ऐसे ही chemistry के effect जानने के लिए subscribe के जी e-career point need channel.